हलो फ्रेंड्स वल्कम टो एर चानल और आज हम बात करने वाले हैं बैंक आफ बरोदा के बारे में आज इसने बहुत यह इची यहाँ पे क्लोजिंग दी है 111.95 की लेटेस्ट क्लोजिंग है इस वीडियो में हम कवर करने वाले इसके फिनांशियल्स और आने वाले टार्गे और यहाँ पे ब्रोकरिजिस की भी क्या रिकमेंडेशन है उसके बारे में भी डिस्कस करने वाले हैं तो देखें यहाँ पे जो पी रिशियो थोड़ा जादा है 36.25 अगर हम कंपेर करते हैं सेक्टर पी से जो है 25.84 का फिनांशियल्स भी देख लेते हैं तो देखें 2018 से ल प्रोड़मेंट हुई है यहाँ यहाँ पर इबिटा हो गया उनका 7730 करोड का बहुत अच्छी इंप्रोड़मेंट इस साल उन्होंने बताई हैं नेट इंकम भी अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो निगेटिव से यहाँ पर पॉजिटिव में हो गया है 1547 करोड और EPS भी देखिए यहाँ पर माइनस 7.58 से हो गया है भी 3.15 का शेर होल्डिंग पाटर में देख लेते हैं तो यहाँ पर प्रमोटर के होल्डिंग है 63.97 की प्रमोटर का कोई प्लेज नहीं है mutual fund यहाँ पर 9.52 परसंटेज, DII, 5.14 परसंटेज, FII, 7.37 परसंटेज, retail and others यहाँ पर 14 परसंटेज की हिस्सेदारी लेकर चल रहे हैं company के strength के भी बात कर लेते हैं तो देखिए company का यहाँ पर EPS continuously grow होते होए दिखाए दे रहे हैं उसी के साथ grow हो रहे है net profit और profit margin quarter on quarter और उसी के साथ year on year basis पे profit increase हो रहा है पिछले 3 quarter से और यहाँ पर company का zero promoter pledge है net profit margin यहाँ पर company की जो है rise हो रहे हैं और उसी के साथ जो price momentum है strong दिखाए दे रहा है weaknesses में अगर हम देखते हैं तो low petros की score है decline net cash flow और book value जो है पिछले 2 साल से deteriorate होते हुए नजर आ रही है return ratios में देखे 1.87% ROE है ROC 1.97 और ROE जो है 0.12% है कासा ratio अगर हम देखते हैं तो वो पिछले साल के comparison में बढ़कर हो गया है 39.80 अब अगर हम यहाँ पर brokerages की राए ले तो LKP Securities इन्होंने यहाँ पर bank of baroda पर buy के recommendation दी है और इनका जो target है वो है 136 का और इसका जो tenure है वो उन्होंने दिया है एक साल का उसकी साथ अगर हम यहाँ पर इनके global financials की राए ले तो उन्होंने भी buy के recommendation दी है और इनका जो target है वो है 145 का शेरकान भी किये भी अगर हम बात करें तो उन्होंने भी buy recommendation दी है target है इनका 128 का बात करते हैं इसके technical chart analysis की तो देखिए आज की जो यहाँ पर green candle बनी है बहुत ही अच्छे यहाँ पर volume भी नजर आ रहे है और उसके साथ अगर हम यहाँ पर RSI देखते हैं 60 यहाँ पर almost cross हो चुका है यहाँ पर 60 के आसपा सी यह trade कर रहा है MACD यहाँ पर bullish cross over भी हो गया तो दोनों indicator जो हैं यहाँ पर 60 और उसके साथ MACD दोनों इसके लिए positive है और उसके साथ जो हमारा stock है 20 moving average और उसके साथ 200 moving average यह दोनों averages के उपर trade कर रहा है जो कि यहाँ से uptrend के तरफ ही indicate कर रहा है अब यहाँ पर अगर हम chart pattern की बात करते हैं तो आज के session में इसने cross किये और closing जो है वो उपर की तरफ दिये 111 पे तो यहाँ पर बहुत ही अच्छा है यहाँ पर strong momentum नजर आ रहा है अगर यह जो level है आने वाले session में अगर यह तूट जाते तो उसके बाद 111 से यहाँ पर 115 और उसके बाद जो next resistance जो है हमारा वो है यहाँ 117 का तो बहुत जल्द यहाँ पर कुछ session के बाद 117 के भी target अच्छी होते हुए नजर आ सकते हैं हमारा यहाँ पर जो support है वो अभी के लिए support रहेगा 104 का अब जो लोग उन्हें यहाँ पर long term के हिसाब से invest करके रखा है उन्हें तो hold करना चाहिए है क्योंकि आने वाले जो यहाँ पर गिरावट दिखाए देती है support level से फिर से bounce back देके consolidation करता है और उसके बाद जो next rally आती है यह जो resistance है यह break करने के बाद फिर से एक नया यहाँ पर high बना रहा है यहाँ पर फिर से उसने एक नया high बनाया है तो देखिए हमारे जो यहाँ पर एक support trend line है उसका यहाँ पर सहरा लेते हुए और जो 200 moving average है उसका यहाँ पर सहरा लेते हुए यह जो stock है यहाँ पर higher highs बना रहा है और lower highs बना रहा है जो इसके low बन रहे है वो बहुत ऊपर के low बन रहे है तो यहाँ पर long term investor ने तो बने रहना चाहिए और जो नय investor है उन्होंने यहाँ पर buy on dip की strategy अब तक हमारी यह जो support trend line है, यहाँ पर respect हो रही है, इसका जो uptrend है, यह on रहेगा, अब यहाँ पर थोड़ा बड़ा चार्ट हम देखते, तो देखें, यहाँ पर यह जो इसने एक rounding bottom formation किया, उसके बाद यह second rounding bottom, तो यहाँ पर यह जो stock है continuously rounding bottom formation करते हुए, उपर की तरफ जा मिड से लेके long term में, यहाँ पर जैसे ही 118 के जो target है, यहाँ पर cross कर देता है, उसके बाद यहाँ पर जो आने वाले target है, next हमारा target रहने वाला है 130 का, क्योंकि next जो resistance है, वो इसके आसपास है, जो है level 130 के, अब यहाँ पर हम weekly chart भी एक बार देख लेते, तो देखें, यह है इ यहाँ पर नीचे आया है, और उसके बाद बहुत important चीज है, यहाँ पर देखें, यह जो हमारा 20 moving average है, इसने 200 moving average को cross कर दिया है, तो देखें, यहाँ पर बहुत ही अच्छा, यहाँ पर crossover हो गया है, तो इसका मतलब यह है कि आने वाले कुछ सालों में, बैंक और वरोदा ज यहाँ पर अच्छी होते हुए दिखाए दे सकते है, इसने यहाँ पर बहुत ही अच्छा consolidation किया, 2004 से लेके 2008 का, इस duration में यह जो consolidation किया है, यह support अभी भी हमारे पास COVID के time पर intact रहा है, और exactly इसी support से इसने जो bounce दिया है, बहुत ही अच्छी नंबी rally यह तरह कर रहा है, और य यहाँ पर long term के हिसाब से बहुत अच्छे, target अच्छी होते हुए दिखाए दे सकते हैं, तो I hope इस वीडियो में जितने भी information cover की, आपके लिए helpful ज़रूर रहे होगी, comment section में हमें बताईए, वीडियो को share कीजिए, चैनल पर अगर first time है, तो चैनल को subscribe करके bell icon दबाना मत भू मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, thank you so much